समस्कार वच्छों आप सबों का स्वागत है हमारे एटुजएद स्टुडी पॉइंट चैनल पर आज हम नए टोपिक लिखाए हुएं पेजबतिस सुगम हिंदी तो उसी के पर आज हम चर्चा करेंगे कहता है कि देख सकते हैं कि नीचे दिये गए वाक्यों को पढ़कर पुर्ण विराम किस वाकब में लगेगा आपको इस वाकब में लिखना है और प्रस्च वाचक चिन अगा, पक्ति नीचर बात है यह को परस्च के बात है पूर्ण वराम का वह अपनी मां के साथ रहता था तो इसमें पुरनी विराम पर यहां पर प्रश्ण वाचक चिन प्रश्न वाचक चिन फितिन पुरनी विराम यही आपको लिखना है यह 32 आपका complete हो जाता है अब देखते हैं यहां पर कि क्या दिया हुआ है नीचे दिए चीतर में क्या-क्या दिखाई दे रहा है उनके नाम लिखी आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है कुटा दिखाई दे रहा है औरत दिखाई दे रहा है कोई पनी डाल रहे हैं यहीं सब को आपको लिखना है क्य पर आहाँ पर इसी में से ढुंके आपको वैक्ती या लोक का नाम इसमें लिखिए जगा या अस्थान का नाम इसमें लिखिए जानवर और पक्षि का नाम इसमें लिखिए होниदुनकर फूल पर तितली भरेट तितली भरिये विट्षी है यहाँ खाली जगा Ou되는 यहां लिखेंगे किसान, किसान खेती में, खेतों में काम करता है, किसान लिखेंगे, तीन में है जंगल में जानवर रहते हैं, यह लिखेंगे, चार नमर में है तोता, यहां लिखेंगे तोता, यहां पांच नमर में लिखेंगे, पउधा, उसके बार यहां दो नमर में दिय सकते हैं चलिए देखते हैं और कोस्टिन क्या दिया है नियुकित वाक्यों से संग्यां सब्द छांट कर लिखी तो संग्यां इसमें से कौन संग्यां है उसको चुनके यहां लिखना है संग्यां की परिवास आप जानते हैं कि किसी वस्तू या अस्थान के नाम को संग्यां क की नाम वाले सब्सक्राइब को जो जो संगयां के लिए हैं जी होता है की पूरती सरुनाम सबस्वनाम कि से इंद सब्सक्राइब मेरे गाना नहीं है यह गलाट है यह मुझे लिखें यहांपर मुझे खाने के लिए कूछ लिखिए यहां लिखांगे वहां कौन बैठा है यहां लिखेंगे यह मेरी घड़ी है दारवाजा खोलो सायद कोई आया यहांपर कोई लिखेंगे अब दिखते हैं next question में यहां लिखा है कि मिनंक्छी ने पेंसिल देखकर कहां भाई इसे दिखाना है यह लिखिए पेंसिल के लिए कहा गया है और इसमें लिखेंगे मनीज के लिए कहा गया है बिल्ली के लिए बिल्ली ने दूद पियार हुआ वहां से भाग गई कौन भाग किया बिल्ली भाग गए तो यह सब्द बिल्ली के लिए कहा गया है उमीद है कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा उसके बाद देखते हैं कि जंगल में मोर नाच रहा है तो उसके पंक बहुत सुंदर है यहां मोर के लिए का यहां मोर लिखिए और यहां पर लिखेंगे हर प्रीत लिखिए यहीं इसका कोश्चन दिया है अब यहां कोश्चन दिया है कि नीचे दिये गए सब्दों में से सरवनाम सब्द छांट कर लिखिए तो इसमें से जो सब्द दिय वह तुम आप उसे कोई वे यह मैं यह सब शरवनामसब्द है उसी को लिखना है कि दी वी जंगल में जा रही है वह हरी घास खा रही अब यहां लिखेंगे उसने अपने सहील से पूम कहों जा रही हो इसमें उसने भरिये यहां पर यह page 35 complete हो जाता है यहां question दिया है कि दिये गए सरुनाम सब्दों का उप्यों करते हुए वाटियों को पुरा किजिए यहां यह सरुनाम सब्द दिया है इसी को भरना है को कॉंट्रा भरा जाएगा तो एक मत्या बक्री जंगल में जा रही थी तो रास्ते में उसको यहां भरिये उसको एक भेडिया मिला दों भरिये मोहन ने सोहन से पूछा कि तुमने रोहन को क्या दिया तीन में भरा जाएगा कमला ने सोहन से कहा कल वह बजार जाएगा यह चार नमर का था अब पांच नमर में आते हैं क्या दिया इसको देखते है इसको पुर्णी विराम कहते है वो प्रश्णुवाचक चीन है कि इसका पर्युग करते विए आपको चार्ज वाक्य बनाना है तो वाक्य बनाए बक्री जंगल में जा रही थी, तो इसको यहां पुर्णी विराम का चिन दीजिए, मैं पढ़ रहा था, यहां पुर्णी विराम दीजिए, तुम क्यों रो रहे हो, पुर्णी वाचक चिन लगा दीजिए, चार में सीता क्या खाती है, पुर्णी वाचक च ये प्रश्न वा से मिघंत की लिखा सब्सक्राइड लगाधा कर पूरह य्छा इस जो लिखा इसमें से कहीं चिन में किया है और ये चिन का परियोग आपको इसी में से करना है ये प्रश्णवाचक नहीं है ये प्रश्णवाचक है तो कहां कहां होगा आप देखें लिखना है मीना वन में घास लेने जा रही थी प्रश्णवाचक चिन देजिए रास्ते में उसे रीना मिली प्रश्णवाचक चिन नह हो उसने पूछा कि तुम वन में क्यों जा रही हो यहां पर आपका प्रस्ण वार्चक्चिन होगा यहां पर आप प्रस्ण वार्चक्चिन लगाएंगे तुम्हें वहां कितना समय लगेगा प्रस्ण वार्चक्चिन लगेगा यह आपका टोपिक यह दिखते यह टोपिक तो उमीद है कि आपको यह वीडियो भले बांते अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अगर आप हमास से जूल चुके हैं पहल सब्सक्राइब और कविताय में संजुगतता इसमें सब्सक्राइब कर दोनान काल चाल यह व्यम्यों सब्सक्राइब तो फीया है आप देखको लीजएữa00 उसके बार लिए एक वे यह करते हैं क्या देहाक कि बील्णी बोलती दीली कैसे बोलती है तु मियों यह मियों है यहां मियों फलेएzus कि अवहिए उसके वाद दिया है जी भर खाया क्या जिवर खाया मखण यहां पर मखण लेखी मकषंiger छी भर मखया श्ने का मख़न माल थीक है तो आईसे-ईसे चुन-चुन के इसको भर ये भी खर आटे भर रही थी शुन्नू भी खराटे भर रही थी तो इसमें लिखेंगे दही का मनथनकर मखन निकला जाता है जुल मखन को इसमें करता हूं पक्षी कि और हुड़ गिया कि शुळें रिपीड करते हैं ऐसे माख तो काफी लंबा होता है पक्का इसमें से आपको अपनी भासा में कोई बना लेजिए हैं तब तक क्यूंfly हो थी अरतिसक्स यौष्ट